देश के अलग-अलग हिस्सों में फसे प्रवासी मजदूरों, तीर्थ यात्रियों, परिटकों, छात्रों को लोकडाउन में कुछ शर्टों के साथ आवजाही की इंजाज़त, राज्यों को प्रोटोकॉल का पालन करते हुए एक दूसरे से समपर्क कर आवजाही करनी होगी सुनिश्चित। रिमन्ट्राले ने की देश भर में कोविट उन्निस की ताजा स्तिती की समीक्षा कहा तीन मैं तक लोकडाउन का सकती से करना होगा पालन, चार मैं से लागू होंगे नए दिशा निर्देश, जोससे कई जिलों को मिलेगी राहत। कोविट उन्निस की वज़ा से होए लोकडाउन का कृशिक क्षेत्र पर नहीं होगा कोई असर, देश में ग्रीश मकालीन बुआई में इस साल 38 प्रतीशत की व्रिधी, अच्छे मौनसून के साथ कृशिक क्षेत्र में 3 फीस्दी की दर से व्रिधी का नुमान। देश में कोरोना संकर्बन की रफ्तार में आई कमी, पिछले कुछ दिनों में कोरोना के मामले दो गुने होने की दर 11.3 दिन, व्रिधी की सतर पर मृत्यू दर साथ फीस्दी है, जबकि भारत में ये दर 3 प्रतिशत देश में कोरोना के सक्रिये मामले 22,982 अब तक 1,008 लोगों की मौत, 7,796 मरीज हो चुकी है, ठीक, इंजर सरकार ने अपने सभी अधिकारियों, करंचारियों, सरकार के आउट्सोस्ट स्टाफ को मोबाइल फोन पर आरोगे एप, आरोगे से तू आप तुरंत डाउनलोड करने को कहा, दुनिया भर में करोना से करीब 31,90,000 लोग संक्रमित मरने वालों का आखड़ा, 2,27,000 के पार, अमेरिका में 6,800 से ज्यादा की मौत, लेकिन वहां, रेम दे सिवीर, दवा से जागी नई उम्मीद, सबसे ज्यादा प्रभावित देशों की सूची में, स्पेन, इतली और फ्रांस पे शामिल, और जापान के प्रधानमंद रीशन जो आबे ने कहा, करोना वारस की महामारी की बीच, जो लम्पिक खेल आयूजित करना नामुम्किन, नमस्कार, समाचारों में आप सभी का बहुत-बहुत स्पागत है, मैं हुझ जाया, सिनहा, शुरुबात करेंगे इस वक्त की एहम खबरों के साथ, लॉग डॉग के दौरान देश के विबिन हिस्सों में फसे प्रवासी मज़ूर, परटक, चात्रों और अन्य लोगों को लेकर ग्री मंत्राले ने बड़ा फैसला लिया है, ग्री मंत्राले की ओर से जारी नई गाइडलाइन्स के अनुसार, ये लोग कुछ शर्टों के अब अपने घर जा सकेंगे, इसके लिए राज्य सरकारे उनके लिए बसों की विवस्था कराएगी, ग्री मंत्राले ने राज्यों को निर्देश दिये हैं कि वे अपने यहां लोगों को वापस बुलाने और उन्हें भेशने के लिए नोडल प्राधिकरन और नियम की नई गाइडलाइन्स के मताबिक अगर किसी राज्य में फसा कोई व्यक्ती दूसरे राज्य में जाना चाहा रहा है, तो इसके लिए दोनों राज्यों की सरकारे आपस में बात चीत कर उप्युक्त कडम उठाएं, लोगों को सड़क के रास्ते ले जाया जाए, लोगों उनकी जांच करनी होगी, इसके बाद उन्हें घरों में प्रिथक रहना होगा, हालात के अनुसार अगर जरूरत हो, तो उन्हें क्वारंटीन सेंटर में भी रखा जा सकता है, इन सभी लोगों की समय समय पर मेडिकल जांच की जाएगी, आरोगे सेतु आप से इनकी स्वास स्थिती की निगरानी रखी जाएगी, और जरूरत पढ़ने पर उनका पता लगाया जा सकेगा, और लोगडाउन के चलते कोविट उन्हें पटने में देश बेहतर स्थिती में है, इस वीच इगरी मंत्राले में लोगडाउन को लेकर उचस्तर ये बैठक की गई, इस होना बेहत जरूरी है, इसके साथ ही इस बैठक में इस बात पर भी चर्चा हुई कि केंदर आगे के लिए नए विस्तृत दिशानर देश जारी करेगा, जो की चार मई से प्रभावी होगा, इस नए दिशानर देशों में कई जिलों और क्षेत्रों को छूट मिलने की संभ हावना है, पिछला विस्तृत दिशानर देश पंधरा अपरेल को जारी किया गया था, जिसमें बाद में कई एहम चीजे भी जोड़ी गई थी, और हमारे साथ इस पक्त और जानकारी के साथ जुड़ रहे हैं, समबादाता सुधाकरदा, सुधाकर सबसे पहले बाद कोई सबसे बड़ा मंदर था, कोई सबसे बड़ी जुनवती थी, तो ये प्रवाथी मज़ूर या कहीं जहां सहां लोग जो फथे हुए हैं, उनकी बाद थी, राज्यों की भी लगड़ादार मांग थी, और तेनर ने भी इस सुची को समझा, और इस लिहाद से ये बड़ प्रश्ला केंदर की तरफ से किया गया है, कि ये जो फथे हुए अप्रवाथी मज़ूर है, या तमाम अन्य लोग है, स्टूडेट्स है, तूरिस्ट है, वो अपने राज्यों को लोट सके, इसके लिए बवस्था की जा सकती है, और राज्य सकारें इसके लिए बवस्था की जाए, क्योंकि ऐसी संक्या हजारों लागों में ऐसे लोग हैं, एक, कह सकते हैं, सिस्टमेटिक तरीके से इनके वापसी की कोशिचों करनी पड़ेगी, चाहें उनका रेजिस्ट्रेशन करके किया जाएं, इस्टोडल ओफिसर्स के जरिए, और बारी बारी से लोगों को कि लोगों को ये भी बताना पड़ेगा कि एक ही दिन में तमाम लोग वापिस नहीं आप आएंगे, तो उस तरह की तमाम चीजों को देखना पड़ेगा, और इसके लिए जाज्यों का आपस में भी कोशिचों होना बहुत जरूरी है, तो ये बहत में विशे रहेगा, और फड़ाता वक्त लगता अगले अपते दर दिन में तो पूर्ण महेंगे तल्यास, लेकिन ये एक संकेत ये भी है, इसका कि ये जो लोगडाउन किसी दिती है, खासाओं से जो रेट जून वाले इलाके हैं, और इस तरह के जो ज्यादा प्रभाविस इलाके हैं, वहां फिल इन जगाओं पर फसे हैं, साथी साथ जिस तरह से सुधाकर कल जो ग्रीमंट राले की एक बैठे कुई जिसमें बहुती करी निगरानी रखी जा रही है, लगातार जिस तरह से लोगडाउन को लेकर उसकी समीक्षा की गई, हम देख रहें कि करोणा संक्रुमन की जो रफता करने की बात की गई है? जानी वहाँ जो दिन्चरिया है, वहाँ जो इंड़्स्री है, वहाँ जो कामकाज हो, उसको ज्यादा बला जा सकता है, और देखिए प्रगाम मंस्री ने भी राजियों के मुख्य मंस्रियों से जब बात की थी, वो संकेथ उनों ने दिया भी था कि जो ठाकवर से ग्रीन जोन है, वहाँ जन जीवन वहता सरीके से चले उसकी बात की जा सकती है, और ऐसे तीन सो से भी ज्यादा जिले है, और ऐसे जिलों में अगर ज्यादा से ज्यादा एक्टिविटीज को चलाने की ठूट मित्ती है, तो निशीब तोर पर ना सिर्पोरा के थानियों के लिए, बलकि पूरी देश के लिए, और अज्यादा की लिए यह काफी महत्वकून फैसला रहेगा, लिए निशीब तोर पर अभी भी कर्टेनमेंट जोन, रेट जोन, हाट पॉर्ट जोन, वहाँ सक्ती रखने की परतने की जूरत है, यह संदेश संकीत भी, ग्रे मंत्राले ने सा 31,787 संक्रिमंट हैं, जिसमें से 22,982 के इस अक्टिव यानिकी सक्रिये हैं, 7,796 मरीज संक्रिमंट से मुक्त होकर अस्पताल से खर लोट चुके हैं, जबकि मौत का अंकड़ा एक हजार आठ है, फिलहाल 3 मैं तक लॉकडाउन का दूसरा चरण है, और सरकार लगातार 31,787 कुल मामले हैं, लेकिन जो सक्रिये मामले हैं, वो 22,982 ही हैं, और इसमें भी हम बदा दें कि 7,796 लोग इस वक्त पूर तहां स्वस्त हो चुके हैं, ठीक होके अपने घर जा चुके हैं, उन्होंने करोणा को हराया है, और यही संदेश वो हम सभी को दे रहे हैं और केंडरी सरकार ने अपने सभी अधिकारियों और केंडरी सरकार के अंदरकत काम करने वाले आउट्सोर्स सहित सभी करमचारियों को अपने मुबाइल पर तुरंट आरोगे सेतू आप डाउनलोड करने को कहा है, सरकार ने कहा कि आरोगे सेतू मुबाइल आप में अपनी स्थिति की समीक्षा करने اور सुरक्षित और कमख़त्रा दिखाने पर ही अधिकारी और करमचारी काम कर, काम पर आएं. केंडर्ड शरकार ने कहा कि एगर अप में स्थिति अधिकारी और करमचारी को कारे री। नहीं आना चाहिए इसके साथ ही वेक्टी 14 दिनों या स्थिती सेफ या कम खत्रा दर्शाने तक सेल्फ आइसोलेट करें संयुक्त सचे फ्रशासन को अपने मंत्राले या विभाग में इन्ने देशों का पालन सुनश्चित करने के लिए कहा गया है तो आप सभी अपने मुबाइल्स पर आ रहोगे से तू आप जरूर डाउन्डोड करें और देश में करोना वारिस पहामारी से नेपटने के लिए देश भर में तीन महीं तक लोगडाउन है जिसकी वजह से कई राज्चों में श्रॉमिक और चात्र फासे हुए हैं इस समस्या के मदे नज़र देश की क्रीमंत वाले नई गाइलाइन्स जारी कर दी हैं लोग सभाधी हक्ष ने कहा कि इस गाइलाइन के तहट कोटा में ठेहरे हुए सभी राज्चों के कोचिंग विद्यार थी अब अपने घर लोट सकेंगे उन्हें विश्वास रताया कि केंडर सरकार द्वारा जारी काइलाइन्स का बालन कर राज्चे सरकारें अपना प्रोटोकॉल तैकरते वे जल्द ही सभी वर्गों को अपने अपने घरों में भेशने की वैवेस्था करेंगी इसके साथ ही उन्हें ने कहा कि लोक डाउन के कारण संसेदिक शेत्र कोटा ही नहीं अपितू प्रदेश प्रदेश पर में विविन राज्यों में रह रहे रहे विद्यार्थियों प्रवासी स्रमिकों परटकों की घर वापसी होगी फसे जात्रों एवं श्रमिकों की अपने घर पहुँचने की राह हुई आसान ग्रेमन ट्राले ने जारी के हैं नई गाइडलाइन्स और जोसे उम्बिला ने कहा है कि हर राज़े की विद्यार्थियों प्रवासी श्रमिकों की घर वापसी होगी और मानफ संसाधन विकास स्वंत्री रमेश पोक्रियाल निशन्त ने कहा है कि लॉकडाउन खत्म होने के बास तिती सामाने होने पर सीबियसी की दर्सपी और बार्मी बूट की उन्तिस प्रमुक विश्यों की परिक्षाएं आयोजित होगी उन्हेंने कहा कि बाकी बचे विश्यों के परिनाम आंत्रिक मुल्यांकन की आधार पर जारी होगी सीबियसी की परिक्षाएं जो रुकीवी हैं उन रुकीवी परिक्षाओं को जैसे ही इस्तिती सामने होगी उन परिक्षाओं को कराया जाएगा और यदि ऐसा लगेगा कि और आगे और कठनाईयों ने आना है तो तीन तारीक तीन मही के बाद क्या प्रस्तिया होती है उसके बाद में विचार किया जाएगा लेकिन अभी तक CBSC की 83 परिक्षाओं शेश हैं जिसमें से 29 परिक्षाओं मूलता हैं तो जो 29 परिक्षाओं मूल हैं हम उनी मूल परिक्षाओं को 29 परिक्षाओं को ही कराएंगे और UAE में भारतीय मिश्ण ने करोना के कारण स्वदेश वापसी के छुक भारतीय नागरिकों से ई-रेजिस्टर करवाने के लिए कहा है भारतीय नागरिक आबुदाबी में भारती तुतावास या दुबई में भारतीय बानिचे तुतावास की वेबसाइट पर अपना पंजी करण करवा सकते हैं इससे उन लोगों के लिए एक डेटाबेस बनाया जा सकेगा जो भारत वापसी करना चाहते हैं भारतीय मिश्रन ने एक बायान में कहा कि इस इपंजी करण का उदेश रेक केवल जानकारी गत्र करना है ताकि उन लोगों की संख्या कानुमान लगाया जा सके जो देश के विभिन हिस्सों में घर वापस जाना चाहते हैं इस से भारत सरकार को रणीती बनाने में आसानी होगी स्पदेश वापसी के इच्छुक लोगों को परिवार के प्रतेक सदस्ते के लिए अलग-अलग फॉर्म भरना होगा जो कमपनियां अपने करमचारियों को वापस भेजना चाहती हैं उन्हें प्रतेक करमचारी के मॉबाइल नंबर और भारत में अपना मूल पते जैसी समानने जानकारियां देनी होंगी और आईए और जानकारी लेते हैं इस वक्त दुबई में मौझूद हमारे संबाद आता कंचन प्रसाद से कंचन गूद मॉनिंग सबसे पहले आपसे जाना जाएंगे कि इस वक्त जो कोरोना का संक्रमेंट है उसकी क्या सिती है दुबई और युवेई में आज के दिल में 11,000 से जादा लों कुछ अंकमित है जिसमें 2,000 से उपर लोगों की रिकबरी भी है लेकिन संख्या लगबग 500 या सारे 500 लगबग डोल के हिसाब से पर्टी दिख रही है पर लॉंडाउन भी पार्शल रूप से यहां पे खुल चुका है और एक नए नॉर्मल सी में हम जो युवेई बाती हैं वो वापस आ रहे हैं जाया बिल्कुल जसे भाप करें कि दुनिया भर से लोग दुबइ में युवेई में काम करते हैं लेकिन उसमें बड़ी संख्या भारतिय कामगारों की है भारती एक्सपार्ट की है यह यहां पर उनकी एजरेश्ट्रेशन की बात की जा रहे है यहां पर किस तरह से देख कि जो भारती कामगार इस वक्त वहां है उन्हें उनको बहत्री सुविधाय देने की प्रयास इस वक्त चल रहा है। भारत सरकार का ये प्रयास है कि जितने लोग यहां पे चाहर करते और जो भारती नागरिक वापस जाना चाहते हैं। अब इस ऐसे लोगडाउन के सिती में और जब ये कोरोना पाइरस पूरे विश्म में कैला हुआ है तो भारत सरकार का ये प्रयास है कि जितने भारती नागरिक जो जाने वापसी जाने के लिए उनका एक डेटाबेस प्रयार कर लिया जाए। इसी के तहट UAE में जो Indian Consulate है और Indian Embassy है इन लोगों ने कहा है कि आप इस डेटाबेस पर रजिस्टर करने के लिए Embassy के वेब साइट पर जाएं और वहां पर एक लिंक है उसमें अपने आपको पंजिंकरत करा लें और ये सिर्फ UAE में ही नहीं ओमान में भी है बाहरें में में साओी अरेडिया में भी हो रहा है जल्फ के जितने कंट्रीज हैं सारी के सारे एंबसी ने ये गोशना की है इस से क्या है कि जितने लोग जाना चाहते हैं उसके नंबर का एक अनुमान लगाया जा सकता है ताकि जब ये भारत जाएं तो सरकार इनको रिसीव करने के लिए क सारे लोग ऐसे भी हैं जो अपने अपने स्टेट्स में जाना चाहते हैं यह नहीं है कि सिस्ट बिल्ली के लिए कोई केरल जाना चाहता है कोई मुंबई जाना चाहता है या कि और जाना चाहता है तो सारे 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 स्टेट्स भी इसके लिए मुस्तैब रहें कि बाहर से ज एक बार अनुमान लगा लेंगे और तैयारिया हो जाएगी और जब फ्लाइट की अनाउंस्मेंट की जाएगी तब इसकी सूचना सारे सोचल वेब साइज या अत्वारों की द्वारा दी जाएगी जाया चलिए कंजन बहुत बहुत शुक्रियास जानकारी के साथ जुड़न डवलपमेंट होंगे उसके बारे में भी हम आपको जानकारी देते रहेंगे और प्रधान मंत्री जरींदर मोदी ने बांगलादेश की प्रधान मंत्री शेख हसीना के साथ टेलीफोन पर बाचीट की साथ ही दुरुनिताओं ने कोविच उन्निस महामारे के कारण उत्पन शेत्री हालात पर चर्चा की और उसके प्रभाव को कम करने के लिए अपने अपने देश में उठाये जा रहे कदमों से एक दूसरे को अफगत कराया इसके साथ ही प्रधान मंत्री मोदी ने रमजान के पवित्र महीने के अफसर पर भारत की जनता और स्वेम अपनी और से बांगलादेश की प्रधान मंत्री शेख हसीना और बांगलादेश की जनता को बढ़ाई दी वहीं दोनों नेताओं ने सार्क के सदस्ते देशों के नेताओं के इस बीच 15 मार्च को सेहमत विशेश व्यवस्थाओं को लागू करने की दिश्रा में हुई प्रगती पर प्र जगत प्रगाश नडडा ने वीडियो कॉंफिंसिंग के माध्यम से नौट इस्ट के विधायकों से कोविट उन्निस से जुड़े कई मुद्धों पर चर्चा की उन्होंने इस पारस से नेपटने के लिए किये जा रहे है विविशेत्रों में राहत कार्यों की प्रशंसा क और लोगडाउन की बीच कृशिक शेत्र से राहत भरी खबर देश में अनकी कोई कमी नहीं है और इस साल भी फसल अच्छी होगी और लक्षे से अधिक उत्पादन होने की उमीद है जीडिपी में कृशिका योगदान 3.7 फीजदी था और सरकार को आशा है कि आने वाले व डाउन के बीच कृशिक शेत्र से राहत भरी खबर है देश में कृशिक शेत्र और रवी फसल उत्पादन के बारे में एक प्रेस कॉन्फरेंस में जानकारी देते हुए केंदरी एक कृशिय वंकिसान कल्यान मंतरी नरेंदर सिंग तोवर ने कहा कि कृशिक अक्षवित्र लगातार आगे बढ़ रहा है जीडीपी में कृशिक शेत्र का योगदान 3.7 परसेंट रहा और मुझे पूरा विश्वास है कि आने वाले कल में भी यह बहुत प्रभावित नहीं होगा कि सरकार समय समय पर लगातार इस बात का प्रियत्र करती रही है कि सरकार के खजाने का जो पैसा है भिन भिन योजनाओं के लिए किसान और क्रसी दोनों की मदद के लिए उपलब्द रहे क्रशी मंत्री ने कहा कि सरकार के यह कोशिश रही है कि खजाने का पैसा किसान और क्रशी के लिए उपलब्द रहे पीम फसल विवा योजना किसानों का एक बड़ा कवच है इस योजना में पुर्वत्तर राज्यों के किसानों को 90 पीस्दी प्रेमियम सबसीडी दीजा रही है बीस लाग किसानों के के सी सी स्विकृत किये गए हैं प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी ने पिछले दिनों किसान संबान निद्धी उसने की शुरुआत की थी जिसके जरीए अब तक कुल 71,000 करोड रुपे दिये गए हैं किसानों के संख्या 9,49 करोड है और अभी पिछले दिनों में इसी वर्स में अगर हम देखेंगे 24 मार्च से लेकर अभी तो यह संख्या जो है 17,986 करोड रुपे रुपे हैं कृशे मंत्रे ने कहा कि सरकार देश के किसानों को धन्यवाद देना चाहती है क्योंकि लॉक्डाउन के बावजूद उन्होंने ज्यादा बुआई करके देश में अन्न की कोई कमी नहीं होने दी आने वाले कल में भी अगर हम देखेंगे तो ध्यान में आएगा कि जो मौसम का अनुमान है उसको दिरिश्टिकद रखते हुए आने वाली फसल भी अच्छी होगी या विश्वास पूर्वक कहा जा सकता है सरकार के द्वारा दी गई जानकारी के मुताविक इस साल भी फसल अच्छी होगी और लक्षिस से अधिक उत्पादन होने की उम्मीद है खास बात ये ही है कि दलहन के उत्पादन और बागवानी के क्षेतर में भी प्रगती हुई है दलहन की कटाई पूरी हो चुकी है जबकि गेहूं की कटाई 88 फीस्दी हो चुकी है लॉक्डाउन में किसानों को काफी छूट दी गई है और कृषिक शेतर ने मजबूती से अपनी भूमिका निभाई है जिसकी वज़र से कृषिय उत्पाद और किसी भी तरह की चीज़ों की कोई कमी नहीं है इस दोरान डीजिटल उप्यों को भी बढ़ावा दिया जा रहा है इनाम के तहट देश भर में पहले 585 मंडियां जोड़ी हुई थी जिनमें अब सौ और मंडियां जोड़ी गई है इसे बढ़ा कर जल्दी ही एक हजार मंडिय तक करने पर काम चल रहा है धीरज कुमार के साथ ब्योरो रिपोर्ट डीटी नियूज विग्यान और प्रॉद्योगी की विभाग और इसके विभिन सवायत संस्थानों ने कोविट-19 महामारी से उत्पन अनुसंधान और विकास और नवाचार संबंधी चनौथियों का समधान करने के लिए कुछ महतुपून प्रयास किये हैं संबादाता तपस भटचारे ने विग्यान और प्रॉद्योगी की विभाग सचेव प्रॉफेसर आशितोष शर्मा से की खास बाद इस वक्रमा आशितोष जो बताएंगे कि क्या क्या स्टेप्स लिए जा रहे हैं को विग नाइटिंग के खिलाफ इस चंग में करविरिस की प्रॉब्लम है ये बहु आयामी प्रॉब्लम है तो इसके नदर हर चीज आइस में डाइग नॉस्टिक्स है इसके अंदर वेक्सीन है इसके अंदर ड्रग डिस्कवरी है ऐसके अनिजिग है तो यह सभी इसके अंदर समलित हैं, तो कांगे DST एक सबसे बड़ा गवर्मेंट का डिपार्टमेंट है, जो की रिसर्च, डिसर्च, डवलब्मेंट और इनोवेशन को सपोर्ट करता है, सभी जगे, चाहे वो युनिवर्सिटी हो, आइएटी हो, एंजियोज हो, चाहे वो जो की इंडिजनेस टेक्नोलोजी को यूज करती है, तो यह सब इनको साथ लेकर चलते हुए, हमने बहुत सारा कारी शुरू किया है, हर तरह का, तो जैसे की एक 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 जामपल है, कि शीचित्रा इंस्टिटूट और मेडिकल साइंस और टेक्नोलोजी तिरुवननपुरन म एक नया डाइगनोस्टिक किट बनाया गया, तो यह डाइगनोस्टिक किट जो है, वो दुनिया में अलग तरह का है, बिलकुल नए तरह का है, इसके द्वारा करीब कीमत दस गुनी कम हो जाएगी, और टाइम आफ टेस्टिंग जो है, वो भी दस गुना तेज हो जाएगा तो इसके द्वारा बहुत सारे जल्दी जल्दी जो हमें टेस्ट की आवश्यक्ता जब भी होगी तो वो किये जा सकेंगे तो एक उधारन है उसमें चार साल पहले एक टेक्नालोजी रिसर्च सेंटर होँ बनाया गया था सौ करोड के इंवेस्टमेंट से तो वो इस पर कारी क कर रहे थे जो कि समस्या है विश्व में कंट्री में तो और आप आए देख ले दें कि विश्व भर में करोणा वारस को लेकर क्या कुछ हाल है दुनिया भर में सबसे अधिक अमेरिका को प्रभावित किया है करोणा वारस ने कोविड-19 से गंभी रूप से जूज रहे अम हो गई है जबकि इससे संक्रमत लोगों की संख्या 10 लाग का आकड़ा पारकर 10,37,970 हो गई है लेकिन इस पीच इम्मूनोलोजिस्ट डॉक्टर फॉसी ने कोविड-19 के संभावत उपचार के लिए रेम-डेसीवीर दवा के प्रती उम्मीद जदाई है और कहा है कि इसका छिकेट सकिये पारेक्शन जिखाता है कि ये डावरेकवरी में काफी प्रभावी थाबिए है और अमेरिका में कैंसर का उप्चार कराने के बाद पिछले साल से तंबर में भारत लौटे या भीनिदार श्रीकपूर को मुंबई के एचन रिलाइंस अस्पताल में भरती कराए गया है उनके परिवार की ओर से यह जानकारी दी गई है कि उन्हें सांस लेने में समस्या हो रही है फिलहाल उनकी सिती स्थिर बताई जा रही है और तो भी नितार रिश्टी कापूर इस वक्त अस्पताल में भरती हैं लेकिन फिलहाल जो उनकी स्थिती है उस तिर बताई जा रही है और खबरों में हमारा लगादार सलसला जारी रहे का लेकिन इस पूटन में इतना ही है लेकिन जाने से पहले आपको छोड़ जाते हैं कुछ प्रेरक विश्वल्स के साथ ऐ देश मेरे तू जीता रहे आई टी बीपी जवान अरजुन के रियाल दौरा दीश के करुणा युद्धाओं को समर्पित इस गीत के साथ आपको छोड़े जाते हैं नमस्कार लाल तेरे रखवाले हैं सरहद की रखवाले हैं हम करते हैं हम एक और करम हैं मुश्किल में जो लोगियां जिस लिता में थाड़े हैं लोटाएगी फिर वही खुशी संग बनाएगे जाहारता मेरे फूमे वत्ता है सदा हारत बंदे मातरम जिस लिए खुशी खुशी संग बनाएगे जाहारता हैं लोटाएगे जाहारता हैं लोटाएगे जाहारता हैं